पूरी एप्लीकेशन जो है ये देखें हो चुकी है और बीस मिनट के लिए इसको आपने छोड़ देना है चेहरे के ऊपर और आराम से लेट जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में आबाद और खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा इसी तरह आबाद और खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और मुझे भी दुआ में याद रखा करें। तो जैसा कि मेरे सब व्यूअर्स जानते हैं कि मैं आपके साथ कुकिंग की रेसिपीज़ और शेयर करती हूँ और आपके साथ रेमेडीज़ भी शेयर करती हूँ। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ स्किन से रिलेटेड एक हम अच्छा सा फेस पैक बनाएंगे जि, जिसके कि बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं और बहुत इफ़ेक्टिव है। मैं ख़ुद भी उसको यूज़ करती हूँ स्किन की फ्रेशनेस और ग्लो के लिए और फेयरनेस के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं और बहुत ही उसके जो हैं उम्दा रिज़ल्ट्स हैं। तो सोचा कि क्यों ना आपके साथ भी जो है वो रेमेडी को शेयर करूं। तो चीज़ें जो हैं वो सारी किचन से निकलने वाली हैं, आपका कुछ भी ख़र्चा नहीं आने वाला और रिज़ल्ट्स आपको बिल्कुल हाइड्रोफेशियल जैसे मिलेंगे। और जो पार्लर्स में जाके आप हज़ारों रुपया ख़र्च करते हो, इंशाअल्लाह बहुत ही अच्छे उसके रिज़ल्ट्स हैं। और फिर ये है कि आप केमिकल की चीज़ों से भी बच जाते हैं और जो एक चेहरा पक जाता है, मतलब सख्त किस्म का हो जाता है, उससे भी आप बच जाएंगे। और चेहरे पे मासूमियत और ग्लो और ग्लास स्किन इंशाअल्लाह ताला इस रेमेडी से आपकी आने वाली है। और ख़र्चा मैंने आपका बिल्कुल भी नहीं करवाना। सब चीज़ें इंशाअल्लाह हर किसी के किचन में मौजूद होती हैं और किचन से सारी चीज़ें हासिल होंगी। और आपने मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना है कि रिज़ल्ट्स कैसे रहे। और चलें जी, तो रेमेडी शुरू करने से पहले सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो आप देखिएगा, अगर नहीं पसंद आती तो फिर आपकी मर्ज़ी है। तो अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कीजिएगा ताकि आपका आपके फ़ायदे के साथ साथ किसी और का भी फ़ायदा हो सके। तो रेमेडीज़ शुरू करते हैं। इंतहाई जो है वो सस्ती चीज़ें आपके लिए लेके आई हूँ और उसका वज़न जो है वो हज़ारों में है, जो कि आप हज़ारों रुपया खर्च करके हासिल करेंगे। तो चलिए आइए, ज़्यादा बातें नहीं करते, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते, तो रेमेडी आपके साथ शेयर करती हूँ। खुद इस्तेमाल करती हूँ, रिज़ल्ट्स बहुत उम्दा हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया।
तो इन स्पून्स का काम नहीं है, ये मैंने वैसे ही रखे हुए थे, तो स्पून्स को हम हटाते हैं। अव्वल ये स्पून भी बहुत फ़ायदेमंद होते हैं फेस के लिए, तो किसी दिन मैं आपको इन अगर आप कहेंगे तो स्पून्स के बेनिफिट्स भी आपको बताऊंगी फेस के लिए, ठीक है। वैसे तो ज़ाहिर है इसके फ़ायदे खाने पीने के लिहाज से बहुत अच्छे हैं, खाना वगैरह हम लोग खाते हैं, तो फेस पे भी इसके बड़े फ़ायदे हैं। ठंडा करके जो चम्मच का आ, काम है बहुत ही अच्छा है। तो चलिए आइए रेमेडी को शुरू करते हैं और इंग्रेडिएंट मैं आपको बताती हूँ जो इंग्रेडिएंट्स हमारे जाने वाले हैं, ठीक है। तो ये देखें, आपको नज़र आ रहा होगा, ये है जौ का आटा और ये एग शेल्स हैं, ठीक है। एग शेल्स ये आपको नज़र आ रहे होंगे सफ़ेद सफ़ेद। देखिए ये मैंने क्या करते, अंडे जो हैं फेंकने नहीं है आपसे, आपने उनको अच्छे तरीके से धो के सुखा लेना है और ब्लेंडर में डाल के उसका पाउडर आपने तैयार कर लेना है। तो हमें ये एग शेल्स का पाउडर तैयार हो जाएगा। इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, ठीक है। ये एग शेल्स हो गया और ये है टमाटर का पल्प और ये खीरे का पल्प है, ये खीरे का जूस है, ठीक है। टमाटर के साथ रखते हैं टमाटर का जूस और खीरे के साथ रखते हैं खीरे का जूस। ये सारे इंग्रेडिएंट्स जाने वाले हैं। अब ये नहीं है कि इनका बिल्कुल भी काम नहीं है, ठीक है। जौ का आटा किस लिए मैं डाले होता है कि जी बस वैसे ही बना रहे हैं, वैसे ही नहीं, इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। जौ में जो होता है सेलेनियम की बहुत ज़्यादा वाफर मिकदार मौजूद होती है, जो कि हमारी स्किन को मिनरल्स, जो कि चेहरा डल और डैमेज हो जाता है, उसकी जो है कमी को पूरा करता है और इसलिए डाला जा रहा है। ये चेहरे को टाइट करेगा और जो स्किन पे एक किस्म की बाज़ दफ़ा देखें जलन हो रही होती है, जो ख़वातीन चूल्हे के आगे काम करती हैं और ज़्यादा देर खड़ा होना पड़ता है तो चेहरे पे एक जलन हो जाती है, ठीक है। इसने उसको कम करना है, इसलिए मैं इसमें शामिल कर रही हूँ, क्योंकि इंग्रेडिएंट्स का जो हम शामिल करते हैं वो पता भी होने चाहिए कि किस लिए शामिल किए जा रहे हैं। और जो टमाटर का पल्प मैंने किस तरह निकाला है कि इसको मैंने कद्दूकश कर लिया, ठीक है। तो ये इस तरह मैंने हासिल किया। जूस को मैंने स्टेन कर लिया स्टेनर में और जो पल्प था उसको भी रख लिया। ये दोनों ही चीज़ें बहुत फ़ायदे। टमाटो में क्या होता है, लाइकोपिन होता है, जो कि हमारे कलर को डैमेज होने से बचाएगा, ठीक है। और उसमें ग्लूटाथियोन भी होता है, इसके भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो लाइकोपिन क्या करता है, स्किन के कलर को डैमेज होने से बचाएगा, फाइन लाइंस को ख़त्म करता है और झुर्रियों को भी ख़त्म करता है। टमाटर मैंने इसलिए डाला है, ठीक है।
और क्या करना है इसने, स्किन को प्री मेच्योर होने से भी बचाता है और एजिंग को भी ये ख़त्म करता है। स्किन का रंग गोरा करेगा। टमाटर लाइकोपिन की वजह से जो है स्किन को उसने और स्किन की इलास्टिसिटी को, मतलब उसकी जो है एज को बढ़ाएगा और ख़ूबसूरत करेगा और झुर्रियों और छाइयों को भी ख़त्म करता है। टमाटो के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। टमाटो के मेरी एक और भी मैंने रेमेडी डाली हुई है इसकी शुगर के साथ मिक्स करके उसको, ठीक है। और खीरा भी किसी तारीफ़ का मोहताज नहीं है। स्किन की खुश्की को ख़त्म करेगा और सूट्स करेगा और इरिटेशन जो होती है वो ख़त्म करना है। और जो चेहरे पे बाज़ दफ़ा स्वेलिंग आ जाती है, आप जब सुबह में उठते हो तो आपको अपना चेहरा लग रहा होता है कि कुछ मोटा मोटा सा लग रहा है, चबी फेस आपको लग रहा होता है और पफीनेस भी आ जाती है, उसको भी जो है वो खीरा ख़त्म करता है। और विटामिन सी होने की वजह से चेहरे पे ग्लो लाता है, इसलिए भी हम इसको शामिल कर रहे हैं। और चेहरे पे चमक पैदा करते हैं और थकी हुई जिल्द के लिए भी जो है खीरे के बहुत फ़ायदे हैं। और इंडिविजुअली जो भी है खीरा आप इस्तेमाल कर सकते हैं। स्किन को, थकी हुई स्किन को फ्रेश करता है और नेचुरल मॉइस्चराइज़र भी है और इस स्किन को ब्लीच भी करेगा और स्कार्स जो स्किन पे हल्के हल्के से स्कार्स, दा, दाग धब्बे सबको दूर करेगा। तो इसलिए हम शामिल कर रहे हैं। और ये सब मैं पल्प देखे ना इस वजह से शामिल कर रही हूँ और स्किन को एक्सफोलिएट भी इसने करना है, ठीक है। और एग शेल्स का भी मैंने आपको बता देती हूँ कि स्किन को, ये डेड स्किन को इसने रिमूव करना है, क्योंकि इसमें ये जो पार्टिकल्स इसके आ रहे हैं ना, बिल्कुल है तो पाउडर फॉर्म में स्किन को प्रॉब्लम नहीं करेगा, पर ये हल्का हल्का सा जो है डेड सेल्स जो हैं, डेड स्किन को इसने रिमूव करना है। और जो है स्किन की जो एक लेयर सी आ जाती है, स्किन बाज़वा में डेड सी महसूस हो रही होती है और अपना चेहरा अच्छा नहीं लग रहा होता, तो इसमें मौजूद जो पार्टिकल्स हैं वो डेड सेल्स को हमारे स्किन की रिमूव करेंगे। और इसमें कैल्शियम मौजूद होती है जो कि रीजनरेट करेगी न्यू सेल्स को, ठीक है। इसलिए डाल रही हूँ, बहुत फ़ायदे हैं। ये आपने पहली दफ़ा ही सुना होगा, कभी आपने देखा नहीं होगा किसी रेमेडी में, क्योंकि ये मैंने एक ईजाद की है चीज़। तो जैसे वैसे ही प्रैक्टिस कर रहे होते हैं कि ये चीज़ फ़ायदा देती नहीं देती है कि नहीं, तो इसने वाकई जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदा दिया है। छाइयों को भी मदम करेगी और स्किन को टोन करना है इसने, ठीक है। तो इसलिए ये हमने शामिल कर रही हूँ। और सोडा सोडा जो है स्किन को सॉफ्ट करेगा सॉफ्ट करने के लिए ब्यूटी की चीज़ों में लाजमी इस्तेमाल होता है मीठा सोडा, ठीक है। बेकिंग सोडा आपने यूज़ नहीं करना, मीठा सोडा यूज़ करना है। बस ये देखें, ये थोड़ा सा मैंने एक दो चुटकी लिया है, डालेंगे। और स्किन को जो है, स्किन के पोर्स में से इसने ओपन करना है पोर्स को, और पोर्स में से गंद निकालना है। और जो हम खीरा लगाएंगे, खीरे ने क्या करना है, हमारे ओपन पोर्स को कम करना है, तो ये जो है इसको बैलेंस करेगा। इसलिए ये एक बहुत ही परफेक्ट सी माशाल्लाह रेमेडी है, तो इसलिए आपके साथ जो है मैं शेयर कर रही हूँ। बस अब नेक्स्ट कुछ भी नहीं है। तो चैनल को लाजमी आप सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। तो चलें शुरू करते हैं। ये दो चम्मच मैंने ले लिए हैं जौ का आटा और तकरीबन एक चम्मच जो है पल्प, खीरा एक चम्मच, एक दो चुटकी इसमें मीठा सोडा जाएगा और एक चम्मच ही जो है एग शेल्स का है छोटे वाला। आप अपने फेस के अकॉर्डिंग जैसे भी आप लोग चाहते हो वैसे आप ज़्यादा या कम इसको बना सकते हैं। बॉडी के लिए चाहते हैं तो बॉडी के लिए भी ये बहुत अच्छा है, बॉडी को भी ग्लो करता है। बस अब कुछ भी काम नहीं रहा तो इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम मिक्स कर लेते हैं, ठीक है। एक इसको हमने मांस की सूरत में लेके आना है। अब इसमें हम ये डाल देते हैं जो टमाटर का जूस निकाला था हमने, ठीक है, वो शामिल कर देते हैं। और खीरा मांस इसका बनाना है हमने, बस उसके अकॉर्डिंग ही शामिल करेंगे। बहुत रनी नहीं करना, बहुत इसको फ्लोई सा नहीं बनाना कि ये चेहरे पे जो है ठहर ना सके और बहना शुरू हो जाए। बस एक इसको मांस की फॉर्म लेके आनी है, कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं, कोई भी मसला नहीं है। इंग्रेडिएंट्स में बस सोडा जो है वो आपने बहुत ज़्यादा मिकदार में शामिल नहीं करना है। ये देखें किस कदर खूबसूरत माशाल्लाह कुदरत की चीज़ें हैं, सारी नेचर की चीज़ें, और नेचर is very beautiful, बहुत खूबसूरत है। उसने हर चीज़ में फ़ायदा रखा है, कोई भी चीज़ जो है वो रायगा नहीं जाती। बस थोड़ा सा इस्तेमाल का उसको तरीका हमें आना चाहिए। तो अच्छे तरीके से आपने सारे इंग्रेडिएंट्स को पहले मिक्स कर लेना है, एक जान करना है और इसको मास्क की फॉर्म में लेके आना है। एकदम से एप्लीकेशन नहीं कर लेनी। और अगर आप इसको थोड़ी देर के लिए रखते हैं तो और ही अच्छा है कि सब कुछ जो सब चीज़ें एक दूसरे में अच्छे तरीके से जो है वो पेनिट्रेट हो जाएं। तो ये देखिए बन चुका है मास्क और आपने इसकी एप्लीकेशन अब कर लेनी है अपने फेस के ऊपर। और फिर फेस पे लगाने के बाद सारे फेस पे इस तरह अच्छे तरीके से आपने लगा लेना है इसको, ठीक है। और इसकी स्क्रबिंग आपने करनी है ताकि जो डेड स्किन है वो रिमूव हो जाए।
बहुत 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 अच्छे रिजल्ट्स हैं और हफ्ते में आप इसको दो दफ़ा लगा सकते हैं, ठीक है। बीस मिनट के लिए आप लगाएं, लगा के सुकून से पहले स्क्रबिंग कर लें फेस की और फिर आप सुकून से लेट जाएं, बीस मिनट तक इसको लगा रहने दें और फिर आप इसको रिमूव करें और देखें तो आपने देख के चेहरे को खुद भी जो है ना कहीं भाग जाना है एकदम से और यकीन नहीं आना और देखने वालों को भी यकीन नहीं आना कि आप वही हैं। अभी देखें, मैं आपको सिर्फ इसलिए इसकी एप्लीकेशन इसलिए करके दिखा रही हूँ, सिर्फ थोड़ी सी देर के लिए ही, ट्वेंटी मिनट से पहले पहले। ये देखें, एक दो मिनट के लिए मैं आपको करके दिखा रही हूँ। पूरे फेस पे आप अच्छे तरीके से करें, फोरहेड पे, नेक पे, ताकि सब इवन हो जाए। तो आपने इसी तरह बस करते रहना है। ये देखें, बस ये हो गया। आपने भी कहना है कि ये तो बस शुरू ही होती है। मैं चाहती हूँ कि आपको फुल रिजल्ट्स मिले। तो स्किन इतनी सॉफ्ट हो रही है, यकीन करें कि मुझे जो है यकीन नहीं आ रहा खुद भी। बस ये हो चुका है। अब मैं हल्का सा आपको रिमूव करके दिखा देती हूँ। ट्वेंटी मिनट्स के लिए लगाएं और फिर इसको आपने छोड़ देना है। ये देखें, ये देखें माशाल्लाह, सिर्फ तीस सेकंड या के लिए मैंने की होगी, थोड़ी देर के लिए। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।